आप अपने Template को Save भी कर सकते हैं। अपना खुद का Template क्रिएट कर लीजिए और Save बटन पर क्लिक कीजिए। अपने बनाए हुए Template को नाम दे दीजिए। उसे किस कैटेगरी में रखना है वो सिलेक्ट कर लीजिए और ओके बटन पर क्लिक कर दीजिए। आपका Template Save हो जाएगा।